है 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 आप सभी है और आज हम आपके साथ जो शेरिंग करने वाले हो बहुत ही अच्छी क्वाल्टी ट्रिक्स है इस ट्रिक्स में जैसे कि आप्लिप्लाई जैसे 11 का मिल्टिप्लाई 11 से कैसे करते हैं 111 का multiply 111 से कैसे करते हैं इस तरीके जो भी concept है वो आप नाइन अंक तक तो आप easily कर लेते हैं लेकिन जब बात आती है 10 आंक की जैसे कि 11 जो है वो 10 times है into 11 जो है वो 10 टैम है इसका जो multiply करना वो कैसे करते हैं मैं मुद्धा है आज का यह ठीक है इस वीडियो के अंत तक बने रह हैं क्योंकि यहां से आपको बहुती अच्छी क्वाल्टी की ट्रिक्स मिलने वाली है ठीक है चलो start करते हैं पहले मैं बेसिक से ही start करूंगा जैसे आपको पता है basic अगर हम किसी भी संख्या जैसे 11 into 11 करते हैं तो हम कैसे करते हैं यहां पर आपको पता यह यह two times है यह two times है तो आप कैसे करते हैं शुरू से लिखते हैं one two इसके बाद जो इस मैंसे एक घटाते चलते हैं ठीक है इस प्रकार से जैसे कि one two अगर two digits है तो two लिखते ही जो जहां लास्ट है जाया का लास्ट ते आगा आगे की जो ट्रिक्स हैं वो है n minus one ठीक है जैसे यहां में दो डिजिट है तो रखी उसके बाद minus one किया तो इसका जो आंसर आया माइनस वन तो आपने माइनस वन रख दिया यहां पर इसी प्रकार अगर आप कोई भी डिजिट लेते हैं जैसे 111 इंटू 111 ठीक है यहां पर आपके त्री डिजिट है तो त्री डिजिट है त्री नंबर है तो आप कैसे लिखेंगे 123 अब आप इस मैंसे तीन मैंसे माइनस वन करेंगे फिर आप दो मैंसे माइनस वन करेंगे तो इस प्रकार से पहले इसको descending order उसके बाद फिर इसको ascending order में लिखते है ठीक है इसी मुद्धे पर चर्चा करने वाले है जैसे कि आपको पता है पहल 123456789 9 के बाद इस संख्या को मैं 8 7 6 5 4 3 2 यहां तक तो 9 तक तो हर को इकल लेता है लेकिन जो मुद्धा आता है वो 10 डिजिट का आता है ठीक है इंटू जो 1 है वो भी 10 टाइम है तो इसको आप कैसे solve करते हैं इसको solve करने का जो तरीका है वो ये तरीका है पहले हम इसको पीछे से लिखते है ठीक है पीछे से लिखते हैं 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 तक मैं easily पीछे से लिखता हूं इसके बाद जब मैं 10 करता हूं तो यहाँ पर 0 बन जाता है ठीक है अगर आपको कहीं भी 10 मिलता है तो उसके बाद इसको हम कैसे handle करते हैं यह इस पर discuss करने वाले हैं आपने easily 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 9 तक easily कर लेते हैं उसके बाद अगर 10 digit हैं तो यहाँ पर आपको 2, 0 इसके बाद add करना होगा उसके बाद यहाँ पर 3 अंक आपको ध्यान रखने हैं एक तो 0, एक 0 फिर 8 की जगे यहाँ पर 9 use होता है 8 की जगे आपका यहाँ 9 use होता है ठीक है friends 8 की जगे यहाँ पर आपका जो use होता है वो nine use होता है carry लेने के बाद ठीक है तो इसको आप ऐसे handle कर सकते है one two three four five six seven nine तक easily है उसके बाद आपको two zero add करने होंगी और eight की जगे आपको nine use करना होगा और nine की जगे कुछ नहीं ठीक है तो इस तरीके की ये भी एक trick and technique है जो IPSPU IPS के लिए की बहुत ही most important trick सावित होने वाले है ठीक है फ्रेंस थैंक्यू वायवाद धन्नेवाद टाटा